हेलो एवरीवन तो हमारा जो चैप्टर चल रहा था राजिस्थान के प्रमुक त्योहार जिसमें हमने भादों के त्योहार और शावन के त्योहार जो हैं वो पढ़ लिये थे अब हम पढ़ेंगे आश्विन महा में आने वाली प्रमुक्त्योहार, तो सबसे पहले है नवरात्रा, तो सबसे पहले तो ये जानिए कि एक साल में चार बार जो है नवरात्रे आते हैं, जिन में से दो नवरात्रों के बारे में तो हम सभी जानते हैं, और बाकी जो दो नवर जिसमें से एक आश्विन महा में आता है और दूसरा चैतर महा में आता है तो ये दोनों नवरात्रों को हम लोग पूसते हैं आठ या नौ दिन जो है माता की पूजा की जाती है आश्विन सुकल प्रतिपदा से नवमी तक जो है नवरात्रा मनाया जाता है कौन से वाले नवर और दुर्गा अस्टमी पक्षमी बंगाल में लोक्रिय हैं। तो ये चीज हम जानते हैं कि पक्षमी बंगाल में सबसे बड़ा त्योहार यही होता है दुर्गा अस्टमी। मादुर्गा की उपासना पूजा की जाती है। तो पूरे आठ दिन जो है यहाँ पर बहजन, कीर्टन वगरण गाये जाते हैं और नौवे दिन क्या किया जाता है कि छोटी कन्याओं को पुला कर उन्हें जो है भोजन कराया जाता है और जिन लोगों ने व्रत वगरण किया होता है तो वह है उपवास उस दिन खोला जाता ह यानि 9 दिन जो है माता की पूजा की जाती है, तो याद रखेंगे नवरात्रे एक तो चैत्र में आने वाले और दूसरे आश्विन महा में आने वाले नवरात्रे, दसहरा या विज्य दस्मी, तो दसहरा जो है आश्विन सुकल दस्मी को मनाया जाता है, और इस दिन भगवा रावण का वद किया था तो इस उपलक्ष में क्या मनाते हैं दसहरे का त्योहार मनाया जाता है। भारत में दसहरे का मेला मैसूर का प्रिसिद्ध है, जबकि राजिस्थान में कोटा में मेला लगता है दसहरे का बहुत बड़ा। इस दिन खेजडी जो है ब्रक्ष इसकी पूजा होती है और लील टांस पक्षी का दर्शन करना सुब माना जाता है तो याद रखना है दसहरा या विजय दर्शमी जो है आश्विन चोकल दर्शमी को मनाया जाता है नेक्स्ट देखिए शरद पूर्णिमा तो शरद पूर्णिमा को त्योहार जो है आश्विन पूर्णिमा को मनाया जाता है ठीक है और पूरे साल में केवल इसी दिन जो चंदर्मा है वह 16 कलाओं से परिपून हो जाता है और ऐसा मानते हैं कि रात में चंदर्मा की किर्णों से जो है अम्रित जड़ता है तो रातरी को खीर बना कर जो है लोग रखते हैं चांदनी में और सुबे जो है वह खीर खाई जाती है तो ऐसा विधान जो है वो पहले से ही चला आ रहा है ठीक है तो याद रखना है शरद पूर्णिमा जो है कब मनाई जाती है आश्विन पूर्णिमा को मनाई जाती है नेक्स्ट देखें करवा चौत तो इस व्रत के बारे में सभी जानते हैं करवा चौत का व्रत जो है किस तरीके से किया जाता है अपने पती की लंबी आयू के लिए महलाएं जो है इस व्रत को कर और रात्री के समय चंद्रमा के आने पर जो है अर्ग दिया जाता है और उसके बाद व्रत खोला जाता है तो याद केवल इतना ही रखना है कि करवा चौत कब किया जाता है कार्तिक कृष्ण चतुर्ती को करवा चौत का व्रत किया जाता है अहोई अस्ट्मी जो है कार्तिक कृष्ण अस्ट्मी को मनाई जाती है अहोई अस्ट्मी का त्योहर कम मनाया जाता है कार्तिक कृष्ण अस्ट्मी को मनाया जाता है तो जिस तरीके से करवा चौत का वरत जो है इस तरीयां क्यों रखती हैं अपने पती की लंबी आयू के लिए रखती हैं उसी तरीके से अहोई अस्रमी का जो वरत है तो इस दिन जो मा होती हैं माताएं होती हैं वो अपने संतान की लंबी आयू के लिए सुख सम्रिद्धी के लिए इस व्रत को करती है ठीक है और इस दिन से दिवाली की सुरुवात जो है यहां से हो जाती है तो यह व्रत जो है करवा चौत के चार दिन बाद जो है रखा जाता है तो यहां माताएं जो है वो अपने बच्चों की लंबी आयू के लिए पूरे दिन जो है निर्जला वल एक पौधा नहीं होता है बलकि ये जो है हमारे हिंदू धर में बहुत ज्यादा पूजनिय मानी जाती है और हर दिन जो है सभी जो है तुलसी की पूजा भी करते हैं तो कार्तिक कृष्ण एकादसी को तुलसी पूजन कत्योहार जो है वो मनाया जाता है नेक्स्ट देखें धन तेरस कार्तिक कृष्ण तुलसी को धन तेरस आता है और यमराज धनवंतरी की इस दिन पूजा की जाती है और चांदी खरीदना जो है वह सुब माना जाता है कई लोग जो है सोना भी खरीदते हैं इस दिन कई लोग जो है बरतन वगरा भी खरीदते है वो सोचते हैं कि इस दिन सोना, चांदी, बरतन ये खरीदने से क्या होती है, बरकत होती है, ठीक है, यहाँ यह याद रखेंगे कि कार्ति कृष्ण त्रियोदसी को धन तेरस हम मनाते हैं, नेक्स्ट देखें और इसी के नेक्स्ट डे रूप चौदस आता है, तो जिसे क्या बोलते हैं हम छोटी दीपावली, तो छोटी दीपावली के नाम से जानते हैं हम इस दिन को, और इसे कहते क्या है, रूप चौदस, ठीक है, ध्यान रखें, क्योंकि रूप चौदस जो है, यह शब्द तो आप लोग नहीं जानते हैं, छोटी दीपावली जानते हैं, कि ध चूटी दिपावली के बाद कौन सी दिवाली मनाई जाती है? बड़ी दिपावली मनाई जाती है, जिसे सभी जानते हैं, पठाके वगरा फोड़े जाते हैं, लाइटें लगाई जाती है, ठीक है? तो यदी एगसाम में question आता है कि दिपावली का त्योहार कभ मनाया जाता है तब आप जो है आंसर कौन सा करेंगे चोटी दिपावली का या बड़ी दिपावली का तो आंसर वहाँ आप बिलकुल यही लगाएंगे कार्तिक अमावश्या को मनाया जाता है दिपावली का त्योहार ठीक है और जब एक्जामिनर को पूछना होगा नरक चतुर दसी या तो आप लिखेंगे कार्तिक क्रिष्ण चतुर दसी को ठीक है या रूप 14 कं मनाया जाती है तो कार्तिक अमावश्या को रूप 14 छोटी दिपावली या नरक चतुर दसी मनाया जाती है ठीक है तो इन दोनों में थोड़ा सा अंतर रखियेगा वैसे एक्जामिनर जो है केव इतना ही अभी तक पूस्ता आया है कि दीपावली को त्योहार कम बनाया जाता है। ध्यान रखें कार्थिक अमावश्या को। इस दिन भगवान राम का बनवास पूर्ण हुआ था तो इस खुसी में लोग क्या करते हैं। घर घर में जो है बहुत सारे दिये वगेरा जलाये जाते हैं, पटाके फोड़े जाते हैं, भगवान राम का बनवास पूरा हुआ था तो उनके आने की कुसी में ये काम किया गया था। इसी दिन महावीर स्वामी और धयान अंसरस्वती की पुन्यते थीवी मनाई जाती है, जो व्यापारी लोग होते हैं, वो अपने बही खाते बनाते हैं। नेक्स्ट देखें, गोवर्धन पूजा, गोवर्धन पूजा कार्तिक सुकल प्रत्थम को मनाया जाने वाला त्योहार है। और इस दिन भगवान कृष्ण ने गोवर्धन परवत को बाए हाथ की सबसे छोटी उंगली पर उठाया था। तो इस त्योहार में क्या किया जाता है कि गाए के गोवर्धन नाजी की प्रतिमा बनाई जाती है और फिर इनका पूजन किया जाता है। नेक्स्ट देखें भईया दूज तो भईया दूज जो है भाई भेनों का त्योहार है और यह कार्थिक सुकल दुत्यों को मनाया जाने वाला त्योहार है। गोवर्धन के बाद कौन सा त्योहार मनाया जाता है। भईया दूज का त्योहार मनाया जाता है। देव उठनी एकादसी यानि कि देवों का उठना तो यहां से जो सभी मांगलिक कार्रे जो है वो प्रारम हो जाते हैं विवहाव अगरा जो है यहीं से सुब माना जाता है तो कार्तिक सुकल एकादसी को देव उठनी एकादसी का त्योहार मनाया जाता है इसे देवोत्यान, प्रबोधिनी, तुलसी एकादसी भी कहते हैं और मांगलिक कारे जो है वो यहां से प्रारम हो जाते हैं नेक्स्ट देखिए तो यह एक बात जो है वो नोट करने वाली है कि कार्तिक महा में ही पुसकर मेला भरता है कार्तिक पुर्णिमा को जो सबसे रंग बिरंगा मेला है और इस मेले में सरवादिक बिदेसी परियाटक आते हैं और इसी दिन जो है साख्य दर्सन के जो प्रणेता है कपिल मुनी इनका भी मेला लगता है तो कार्तिक पुर्णिमा में दो मेले कायोजन किया जाता है पुसकर मेला और कपिल मुनी का मेला तो कॉलायत भीकानेर में कपिल मुनी का मेला लगता है और पुसकर मेला कहां लगता है पुसकर में और किस दिन लगता है कार्तिक पोडिमा को लगता है नेक्स्ट देखें काल भहरव जैन्ती तो काल भहरव जैन्ती जो है मार्ग शीर्स कृष्ण अस्टमी को मनाई जाती है ठीके तो एक यही लाइन ध्यान में रखें काल भहरव जैन्ती के बारे में नेक्स देखें दत्ता त्रे रिशी का जन्म तो इनका जन्म हुआ था मार्ग शीर्स कृष्ण अस्टमी को मनाई जाती है तो यह तीन जो है केवल इतना ही ध्यान में रखें कि काल भहरव जैन्ती कृष्ण अस्टमी को मनाई जाती है दत्ता त्रे रिशी का जन्म कृष्ण दसमी को मनाया जाता है, वहीं पर गीता जयनती जो है, वहें एका दसी को मनाई जाती है, ठीक है, और ये तीनों ही मार्ग शीष में आने वाले त्योहार हैं, नेक्स्ट देखिए तिल चौत का त्योहार, तो तिल चौत जिसे संकटा चौत भी कहा जाता है, और इस दिन जी की पूजा की जाती है, व्रत किया जाता है, और शाम के समय जो है, तिल और गुड जो है, इनको मिला कर और फिर भगवान को इसका भोग लगाया जाता है, और फिर चंद्रमा को अर्ग दिया जाता है, और इस तरीके से जैसे करवा चौत का त्योहार होता है, उसी तरीक से तिल चौत मनाई जाती है ठीक है तो माग कृष्ण चतुर्थी को यह त्योहार मनाया जाता है गनेश जी और चौत माता को तिल का भोग लगाया जाता है तो आपको तो केवल इतना याद रखना है कि माग कृष्ण चतुर्थी को तिल चौत मनाई जाती है नेक्स्ट देखिए बसंत पंचमी तो बसंत पंचमी का त्योहार जो है हिंदूओं का विसेश त्योहार है और इस दिन जो है पीले वस्तर धारण किये जाते हैं माग सुकल पंचमी को यह त्योहार मनाया जाता है बसंत का प्रारम हो जाता है यहां तक की खेतों में सरसों जो है उनके पीले फूल जो है वो भी दिखाई देते हैं और गेहु है जो है उनकी बालिया जो है वह भी दिखाई देती है और सरस्वती मा जो है इनकी पूजा जो ह शिवरात्री का त्योहार जो है पागुन महा में मनाया जाता है पागुन क्रिष्ण त्रियोधसी को मनाते हैं इस दिन शिव जी और पार्वती की शादी हुई थी और देखिए पेमस है महाशिवरात्री मेला करॉली का फुलेरा दूज तो इस दिन जो है जिन लोगों का विवहा जो है पूरे साल भर जो है जिनका मुहुरत नहीं निकल पाता है तो वो लोग इस दिन शादियां करते हैं तो बहुत सारी शादियां जो है इस दिन होती है फुलेरा दूज के दिन पागुन सुकल दुटियों को ध यानि फागुन आ गया है, तो फागुन में ही होली कत्योहार मनाया जाता है, फागुन पूर्णिमा को, हिरन्य कश्यप का पुत्र प्रहलाद था, जो विश्नु भक्त था, जिसे जलाने के लिए हिरन्य कश्यप की जो बेहन थी होली का, तो वो खुद जल गई थी, ठीके, त माइंड में क्या लाते हैं यही लाते हैं कि होली का जो है लेकर बैठी है पहलाद वो अपनी गोध में और होली का तो जल जाती है और पहलाद जो है वो नहीं जलते हैं क्योंकि इन पर भगवान की करपाधी तो लठ मार होली जो है कहां की प्रसिद है महावीर जी करॉली की प प्रसिद्ध है वही पर पत्थर मार होली जो है कहा की प्रसिद्ध है बाडमेर की प्रसिद्ध है देवर भावी की होली ब्यावर अजमेर की प्रसिद्ध है तो ये तीनों पॉइंट जो है होली के बारे में ध्यान में रखें तो याद रखना है फागुन पूर्णिमा को होल का त्योहार मनाया जाता है, लठमार होली महावीर जी करोली की प्रसिद्ध है, बाडमेर की पत्थर मार होली और ब्यावर अजमेर की देवरभावी की होली. मकर सक्रांती, मकर सक्रांती 14 जन्वरी को मनाई जाती है और सूर्य जो है इस दिन मकर राशी में प्रवेस कर जाता है या सूर्य का उत्रायन में प्रवेस पतंग महुतसव होता है इस दिन, लोग जो है पतंग उड़ाते है राजिस्थान विकास निगम द्वारा जैपूर में कराया जाता है किस दिन होता है मकर सक्राम्ती के दिन 14 जन्वरी को तो आज हम यहीं तक करेंगे बहुत सारे त्योहारों के बारे में आज हमने जाना तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहां पर त्योहारों का जो topic है वो complete हो जाएगा तब तक आप जो भी त्योहारों के बारे में मैंने आपको बताया है उसे बारवार आपको देखना है, पढ़ना है कौन सा त्योहार किस महा में किस तिथी को मनाया जाता है और क्यूं मनाया जाता है तो ये तीन जो लाइने हैं वो आपको ध्यान में रखनी है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थेंक यू